आप लोगों के लिए काफी कमाल का वीडियो लेके आ चुका हूँ बहुत इंटरेस्टिंग है और अगर आप एक Android स्मार्टफोन इस्तमाल करते हैं तो यह जो टिप्स और टिक्स में आपको बताने वाला हूँ इनका आप जरूर से इस्तमाल करना यह आपको बहुत ज्यादा help करेगा वैसे काफी सारी इसमें से चीजें ऐसी होगी जिनमें से बहुत सारे लोगों को पता होगी लेकिन कुछ ऐसे लोग भी है जो नया स्मार्टफोन पर्चेस करते हैं Android का जिनको कुछ नहीं पता है तो ज्यादा तर यह उनको बहुत help करेगा लेकिन बहुत सारे इसी पर 예शामपल किसी ना आपसे फोन मांगा और वो बोटाए कि यार मुझे काम करना है उसको शॉपिंग करना है जो भी करना है आपने उसको Amazon की ऐप ओपन करकी दे दिया लेकिन आपको उस पर भरोसा नहीं है तो आप क्या कर सकते है उसको उसी एप के ऑपर लोग करके रख स वो कितना भी चाहेगा उस app के बाहर नहीं आ सकेगा इसको बोलते है screen pinning आपको settings में एक option मिलता है आपको उपर search भी कर सकते है pinning लिखना है उसके बाद उसमें जाके उसको on करना है उसके बाद फिर आपको अपने multitasking menu को open करना है और जो app को आप उसको देना है कि वो use करें वहाँ पर उपर आपको एक option मिलता है settings का उसके नीचे pin option लेता है बस आप उसको pin कर देंगे वो pin हो जाएगा लॉक हो जाएगा वो उसी app में गूनता रहेगा जी हाँ और उसके बाद जब उसका काम हो जाएगा तो आप उससे phone ले सकते हैं आपको multitasking और back button को present hold करना है और फिर से वो unpin हो जाएगा और फिर आप अपने phone का इस्तेमाल कर सकते हैं वैसे दोस्तों आपके घर में ऐसे भी लोग आते होगे जो आपका phone लेकर खुब सारे call करने की कोशिश करते हैं और आप चाते हैं इसको मैं अपना भी phone नहीं दूँगा अगर आपने गलती से दे भी दिया तो आप अपने phone के outgoing call को जो ब्लॉक कर सकते हैं जी हां आपको कुछ नहीं करना है आपको सिर्व अपने phone के dialer में जाना ह और आपको star hash 31 hash dial करना है इससे आपके phone के outgoing call जो रेश्टिक्ट हो जाएगे फिर वो बंदा लेके कुछ भी कांट करने की कोशिश करेगा किसी को भी call करने की कोशिश करेगा वो blocked हो जाएगे और आप बहाने कर सकते हैं बहाई शायद मेरे operator ने जो वो ब्लॉक कर दिया है मै कल service center में या कहीं पर भी call करके असे जो बात करूगा तो इससे आप बच सकते हैं और आपको सामने लों को बोरा भी ने लगेगा फिर उसके बाद जब वो चला जाता तो आप फिर वापस से dialer में जाके hash 31 hash dial करेंगे तो वो service जो डिजेबल हो जाएगे और फिर आप directly अपन की, girlfriend की, सब की आप अपने हिसाब से जो वो ringtone कस्टमाइज भी कर सकते हैं ऐसा नहीं कि जब भी phone आता तो वो एक ही ringtone बार बर कले हो नहीं आप जा सकते हैं अपने phone के पहले context के app के अदर उसके बाद particular contact में आपको जाना है और नीचे आप जब swipe करते हैं तो वहाँ पर ringtone क option मिलता है और उसके बाद आप जाके particular contact के अपने हिसाब से जो वो ringtone भी set कर सकते हैं तो फिर आपको पता चलेगा अगर अगर गाना बसता है कि शीला, शीला की जवा, तो पता चलेगा मेरी girlfriend का phone आ है और दूसरी तरफ अगर एक ringtone बसती है, मुझे को पहचानल, तो समझ ज अगर आपके phone में कोई भी notifications आते हैं और अगर आपने गलती से उसको swipe कर दिया और आप सोच रहा रहे यार मैंने कैसे हटा दिया, मुझे देखना था कि वो चीज़ क्या थी, ऐसा बहुत बार मेरे साथ भी हुआ है, आपके साथ भी होता होगा, आप वो swipe की हो है notification को जो दे दिख जाएगा, तो आपको tension लिएना कि मैंने क्या swipe किया था, आपको डर लग रहा हो गया और मैंने गलती से swipe कर दिया, तो आप उस app में जाके जो notification आपने swipe किया था, वो आप वहाँ पर देख सकते हैं, वैसे दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आपके पुराने phone से, आपक phone में जाना है, और auto sync को on रखना है, जिसमें आपको context के photos के सब की चीज़ों को आपको वहाँ पर on रखना है, फिर आगर आप नया phone लेते, वही same Gmail ID आपको नए phone में जाना है, फिर settings में जाना है, अकाउंट में जाके, वहाँ पर भी auto sync on करके, आप नीचे की दरफ अगर पर थे, तो वो भी आपको ध्यान रखना है, तो one tap में ही आपके सारे जो पुरानी data से वो दूसरे नए phone में आ जाएगे, उसके अलावत उस तो एक और important tip ये भी है कि अगर आप अपने phone के dialer में जाते हैं, और अगर आपको किसी को call करना है, आपने उसका number भूल गया हो, लेकिन आपको उसका नाम याद है, और आपने contact में safe किया, लेकिन आपको डूनने का इतना time नहीं है, आप अपने phone के dialer में जाएगे, और सिर्फ उसके नाम को आप type कर सकते हैं, आपको पता होगा, जो numbers होते हैं, उसके अंदर छोटे-छोटे alphabets भी होते हैं, तो वहाँ दोस्तों, अगर आपका phone खुदाना खासता का भी चोरी हो जाता है, तो आपको ध्यान रखना है, backup के purpose के हिसाब से बोर रहा हूं में, आपको अपने phone के settings में जाना है, security में जाना है, device administration में जाना है, और Android वाला यह जो device manager वाला जो option है, इसको activate करके रखना है, और उसके बा वहाँ पर जाके, आप अपने phone की location को जो ट्रैक कर सकते हैं, यह बहुत ही easy process है दोस्तों, जिससे आपको पता चलेगा तुरंती, कि मेरा phone जो जो कहां पर है, हाला कि यह Google का एक process है, जो track हो जाता है, और दूसरी बात यह भी एक है, अगर आपका phone कहीं गुम जाता है, घर म तो वहाँ पर आपको ringer का भी option रहता है, तो आप अपने phone को ring भी कर सकते हैं, भले ही silent mode में हो, इससे भी एक बहुत ही अच्छी चीज़े जिससे आप अपने phone को खोज सकते हैं, तो यह कुछ important tips and tricks मैंना आपको बताया, जो काफी useful थी हो, शायद से आपको इसके बारे में till then, have a great day and always keep sparkle